Hi friends, welcome to my channel. मैं हूं सना और आज मैं आपके साथ eid special sheer khurma की रेसिपी शेयर कर रही हूं। ये झटपट से बनने वाली रेसिपी है और ईद पर सभी के घरों में ये बनती है और हर किसी का इसे बनाने का तरीका भी अलग-अलग होता है। तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल तरीके से sheer khurma banane ki recipe शेयर कर रही हूँ। बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी है, आप इसे ईद पर ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। sheer khurma बनाने के लिए हम कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में हम दो छोटे चम्मच घी डालेंगे। देसी घी मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी वनस्पति घी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप इसे ऑयल में ना फ्राई करें। इसका टेस्ट घी में ज़्यादा अच्छा आता है, तो आप कोशिश करें कि आप घी में ही रोस्ट करें इसे। वैसे तो ये सेवैयाँ जो होती हैं ये रोस्टेड होती हैं। मैंने यहाँ पर एक कप रोस्टेड सेवैयाँ ली हैं, फिर भी हम इसके अच्छे टेस्ट के लिए इसे थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो तीन मिनट इसको रोस्ट कर लिया है और इसका इस तरीके का कलर आ जाने पर हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो हमारी सेवैयाँ यहाँ पे रोस्ट हो चुकी हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है। इसको हम निकाल लेते हैं एक बर्तन में और यहाँ पर कढ़ाई को खाली करके मैंने इस कढ़ाई में एक चम्मच घी डाल दिया है और इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे देखिए पिस्ता है और ये है बादाम। बादाम और पिस्ता को मैंने गर्म पानी में भिगो के रखा था। उसके बाद उसका छिलका निकाल करके मैंने इसको बारीक बारीक काट लिया है। उसके बाद मैंने काजू इसमें डाले हैं थोड़े से, थोड़े से हमने चिरौंजी लिए हैं और थोड़े से अखरोट काट करके ले लिए हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स को हम अच्छी तरीके से इस तरीके से भून लेंगे। हम एक से दो मिनट के लिए इन्हें भूनेंगे, बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी किशमिश भी ऐड कर लेंगे। इसको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए इस तरीके से जब हमारी ये रेजिन फूल जाएगी उतना ही हम इसे भूनेंगे और इसे निकाल करके एक बर्तन में रख लेंगे। यहाँ पर लिया है मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध। इसको मैंने बॉईल कर लिया है और जब दूध हमारा अच्छे से बॉईल हो जाएगा तब हम इसके अंदर डालेंगे सेवैयाँ जो हमने रोस्ट करी थी। तो रोस्ट की हुई सेवैयाँ इसके अंदर मैं ऐड कर लेती हूँ और अब इसको हम चलाते हुए पकाएंगे। दो से तीन मिनट हम इसे पकाएंगे पहले, उसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे इसे चलाते हुए दो से तीन मिनट हम पका लेते हैं। साथ में ही हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर लेंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे। थोड़े मैंने गार्निशिंग के लिए बचा लिए हैं और अब इन ड्राई फ्रूट्स के साथ ही हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। सेवैयों को पकते हुए दो मिनट से ऊपर हो गया है। अब इसमें हम चीनी ऐड कर लेंगे। चीनी मैंने यहाँ पे आधा कप से थोड़ी सी ज़्यादा चीनी ऐड की है। आधा कप से दो तीन चम्मच ऊपर मैंने चीनी ऐड की है। अच्छा, अगर आपको कम मीठा पसंद है तो आप इसमें आधा कप ही शुगर ऐड करें, यानी कि चीनी ऐड करें।
अब इसको हम एक से दो मिनट और पकाएंगे। उसके साथ ही हम इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने ये मावा ऐड किया है इसके अंदर एक छोटी कटोरी। ये मैंने अच्छे से हाथों से क्रश कर लिया था। क्रश करने के बाद आप मावा ऐड कर लें। अगर मावा आप ऐड नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा सा मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं इसमें मावा की जगह पे, और अगर दोनों ही चीज़ें नहीं हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटी चम्मच हरी इलायची का पाउडर। इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और इसका टेस्ट भी इन्हेंस होता है। इसके बाद हम इसमें कुछ सेफ्रॉन के स्ट्रैंड्स यानी कि जाफ़रान के धागे ऐड कर लेंगे, उससे भी इसमें बहुत अच्छी खुशबू ऐड होती है। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे सिर्फ एक मिनट के लिए और पका लेंगे। तो देखिए एक से दो मिनट और पकाया मैंने इसे और हमारा sheer khurma बन के रेडी हो गया है। आप इसे थोड़ा सा फ्रिज में रख के ठंडा करके फिर सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार बनता है ये। तो आप इस ईद पे ये sheer khurma ki recipe ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। And thanks for watching this video.